हलो सुडेंट्स मैं हूँ प्रिया शर्मा और स्वागत है आपका हमारे नम भरती परिवार में हम बढ़ रहे हैं 11th की Chemistry Chapter 1 Some Basic Concept of Chemistry यहाँ पर हम बढ़ेंगे Significant Figures Significant Figures क्या होते हैं आप जब भी Experiment करते हैं तो जब आप result लेते हैं पोर्स का या फिर विलॉसिटी का किसी भी चीज का जब आप मिजर्मेंट लेते हैं तो जो आपकी वैल्यूज आती है वो जो हैं वैल्यूज कुछ उनके अंदर वैल्यूज होती है पोर्स के अंदर विलूज होती हैं जिसके लिए आप एक तर्म तक कुछ इसी होती है आप देखते हो कि यहां इतनी विजिट तक तो मेरा वैल्यूज एक दम सही है और इसके आगे पताने हैं यहां जो है एक्स्पेरिमेंट के साथ, उनके रेजर्ट्स के साथ, कुछ अनसर्टेनिटी बली रहती है, अनिशिता बली रहती है, ठीक है? तो, जब भी हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, तो, जब भी हम देखते हैं, सपोस्कूरberryा यहां पर, जो है, चार प्लेस तक हमारा रेजर्ट है, चार प्लेस तक रिजर्ट है आप इन दो टाम्स के लिए तो एक दम शूर हो कि यह जो दो डिजिट्स है मेरी एक दम सही है रिजर्ट के एक दम लदब सही है रिजर्ट के सुरू मैच कर रहे हैं तो आप इसको बोल दोगी क्या कैंब हो तो जो जिसके लिए आप अस्वो नहीं हो ठीक है आपको नहीं पता वह सही हाया नहीं है उसे हम बोल देते हैं इन सिग्निफिकेंट नंबर याफ़ डाउट फूल तो सिग्निफिकेंट फिगर क्या बताता है अइक टेल अस दर नंबर अव डिजेट्स इन निकाला है जितनी तक आप उस वैल्यू को ले रहे हैं और उसके लिए कॉन्पिडेंट है कि मेरा यहां तक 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 मेरा अंसर सही है बात का पता नहीं तो जहां तक आप शौर है जितनी डिजेट के लिए आप शौर है वह कित्किया हो गए यह उसका सब्सक्राइल हो पिसाइब और यह होंगे और छोड नहीं है वो हो जाते है इन सिंग्निफिगेंट फिगर क्योंकि हर रिजुखट में और पूश्यों क्या मदलों हरकों चाहां जाता है जो उनका रिजॉल्ट आये वो कैसा आइग यह तो प्रिसाइज आना इसको मैं आपको एक्जाम्पल कि तुरू समझाओंगी आपको उसाता समझ में आएगा देखिए अब हम समझेंगे प्रिसिजन क्या है और एक्जिसी क्या है क्यों हर कोई चाहता है कि उनका जो रिजर्ट हो वो प्रिसाइज और एक्जूरेट हो तो देखिए यहां पर तीन स्टूदेंट्स थे यह एक्जाम्पल न्स्याइज में भी है स्टूदेंट ए स्टूदेंट बी और स्टूदेंट सी हमने एक्स्पेरिमेंट किया जिसके स्टेंडर्ड वैल्यू है जो रिजर्ट आया हो आया तू ग्राम दो बार जो है विजर्ट निकाला गया दो बार हमने जो है इस एक्सपेरिमेंट को करवाया A ने जब दो बार इसका एक्सपेरिमेंट किया तो एक बार उसकी वैल्यू आई 1.94 दूसरी बार उसकी वैल्यू आई 1.93 बी ने जब इसका experiment किया तो पहली बार इसकी value आई 1.94, दूसरी बार इसकी value आई 2.05 सी ने जब experiment किया तो इसकी पहली value आई 2.01, दूसरी बार जब experiment किया तो value आई 1.99 आई आप देखिए, प्रिसेजन का मतलब होता है कि जितनी बार बी आप results निकाल रहे हो आपकी results जो है वो कितने पास-पास है true value के नहीं, आपस में कितने पास-पास है, closeness कितनी है accuracy का मतलब होता है, जो true value है, जो result है उसके कितना करीप है बात समझ में आ रही है Precision का मतलब कि वो जो result आपके 3-4 results है वो आपस में कितना close है और accuracy का मतलब कि जो result है जो true result है value आपकी उसके कितना तरीक पर है तो आप देखते हैं अगर student एक ही बात करें तो ये 2 gram के बिल्कुल भी close नहीं है true value की तो ये close नहीं है मतलब ये accurate तो नहीं है अब Precision की बात कर लेते हैं 1.95, 1.93 मतलब ये एकदम आस पास तो है पास पास दिख रहे हैं आपको आस पास तो ये है प्रिकिए अगर हम इनका average लेते हैं यानि ये precise तो है दूसरी बात करूँ 20 student की तो पहली बात में 1.94 दूसरी बात में 2.05 तो ना तो ये accurate है दोनों value क्योंकि ये true value से नहीं मिलती और नहीं इनके आपस में जो है results वो same है या लगभग है तो ना तो ये accurate है नहीं ये precise है थर्ड की बात करूँ तो पहली बात में 2.01 दूसरी बात में result आया 1.99 तो आप देखिए ये आपस में भी जो है बिल्कुल करीब है क्योंकि इनका average निकल गया आएगा लगभग 2 के बराबट है ना 2 ग्राम के लगभग तो ये आपस में भी जो है हम बोलते हैं accurate या प्रिसिजन किसे बोलते हैं हम प्रिसिजन और accuracy आपको इस example के तुरू समझ में आ गया होगा तो अब हम जानेंगे significant figure पहचानने के कुछ rules तो अब हम start करेंगे चले start करते हमने ये जान लिए हम कि significant numbers होते क्या है significant figures होते क्या है अब हम जानेंगे कि अगर हमारे पास कोई भी digits आ गई या हमारे पास कोई term आ गई तो हम कैसे पचानेंगे कि कितने significant number किसके अंदर है ठीक है या हम कैसे पचानेंगे कि significant number basically होते कौन से हैं कैसे identify करेंगे और कैसे पता लगाएंगे कितने total significant number है particular value में तो कुछ rules हैं उसके लिए पता लगाने के लिए कि significant कोई value significant है या नहीं है कुछ उसके particular rule है आधा हम उन rules को discuss करेंगे तो देखें जो पहला rule है वो है all known zeros are significant suppose कोई value आपको दे रखी है ठीक है? माल लेजिए एक्जामपल ले रही हूँ मैं हाँ पर आपका कोई value है 4.342 ये value है चीक है? और आपको ये value दे दिया और पूछ लिया कि बताओ ये कितनी इसके अंदर significant number है आपको बताना है significant number कैसे बता लगाओगे? तो इन सब चीदों के लिए rules दे रखें हैं तो यहां पर बोला है जितने भी non-zero numbers होंगे जितनी भी non-zero values हैं वो सारे के सारे significant कैलाएंगे तो आप मुझे बताइए ये जितनी भी term है 4.342 इन में से कोई भी 0 नहीं है न सारे non-zero है तो हम इन सभी को count करेंगे अगर आपसे आप इस time को कोई देगे कोई पूछ ले कि बताओ कितने significant number है तो आपको क्या करना है count करना है 1,2,3,4 तो आप लिप दोगे इसके अंदर 4 significant number है आपको सारे number count करने है आपको बस किसको छोड़ना है 0 को और बाकि जितने भी non-zero's हैं को उन सब को count करना है अगर दूसरा example में इसके अंदर लूझे से कि 3,2,2,2 अब मुझे बताओ इसके अंदर कितने non-zero's हैं यह मैं आगर यह term all लगा देती हैं चीक है 32,3,2,3,2,2,2,2,5 यह दूसरा example मैंने लिया है अब मुझे बताएं इसमें कितने significant figures है कोई भी 0 नहीं है कोई भी 0 नहीं है सारे non-zero है मतलब सारे के सारे क्या होंगे significant number count आएंगी तो गिने 1,2,3,4,5 यहने इसके अंदर कितने है significant number 5 समझ मैं आया first rule अब चलते है second rule किया आपर second rule में आपको यहीं समझा रही हूँ क्या है second rule all zeros in between non-zero are significant मतलब कि suppose करिए आपके पास एक ऐसी value है जिसमें कुछ zeros है और कुछ non-zero है जैसे कि मालो मैंने example लिया 4.005 इसमें अगर आपको कोई बोले कि बताओ significant number कितने है तो क्या rule दे रखा है इसमें कि जितने भी zeros हैं जितने भी zeros हैं in between non-zero ये भी non-zero ये भी non-zero मतलब अगर बाहर non-zero हो और उनके अंदर zeros हो तो हमें इन zeros को भी क्या count करना है significant figure के रूप में count करना है हम इन zeros को भी क्या बोलेंगे significant figure count करेंगे हम significant figure के रूप में significant number count करेंगे ठीक है बात आगे समझ में अब आप बताओ मुझे इस example में कितने significant figure है या sorry number है significant number कितने है 1,2,3,4 बात आगे समझ में इस example ले लेती हूँ आपके सामने अगर ऐसे है अब मुझे बताइए इस पूरी value में significant number कितने है कितने है गिनों के पूरे इस आरे 0s जो बीच में आ रहे है देखिए इस आरे 0s बीच में आ रहे है ना क्योंकि आगे starting में 2 है last में 4 है और 2 और 4 दोनों non-zero है बीच में आगे 0 तो ये बीच के 0 count होंगे तो count करें significant number कितने है 1,2,3,4,5,6 यहाँ पर total 6 है significant number 6 है तो आई होप आपको ये दोनों रूल अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे अब हम चलते हैं 3rd rule की तरफ तो देखिए 3rd rule क्या कहता है All 0s before non-zeroes are non-significant ठीक है जितने भी 0s है before non-zeroes are non-significant हम उन्हें significant number नहीं मालेगे समझ मैं example लेते हैं suppose करें example है 0.0004 यह हमारा example है यह हमारा example है तो आप मुझे बताएं इसके अंदर significant number कितने हैं कितने है significant number rule क्या कह रहा है कि जितने भी 0s है यहां पर 0s कितने हैं 1, 2, 3, 4 जितने भी 0s है before before किसके non-zeroes के non-zero यहांपर क्या है 4 4 0 नहीं है यह क्या है non-zero तो जितने भी non-zeroes से पहले 0s हैं हम उनको ignore करेंगे और हम उनको क्या मानेंगे non-significant non-significant मानेंगे और उसे हम significant number में count नहीं करेंगे तो इस हिसाब से हमारा significant number क्या हुआ only 1 क्या हुआ only 1 क्यों? तो क्योंकि इसमें non-zero सिर्फ 1 ही है 4 और इस से पहले कि इतने भी 0s आ रहे हैं हम उन्हें count नहीं करेंगे सिदा सा मतलब है अब कोई भी value ऐसी है कोई भी value अगर 0 नहीं है 2, 3, 4 कुछ भी value है और उससे आगे 0s आ रहे है और आगे इसके कुछ भी non-zero value नहीं है सिर्फ 0, 0, 0 है और लास्ट में एक non-zero value है तो हमें बाकी जो इससे पहले 0s आ रहे है उनको सब को इग्नॉर करेंगे किसी को भी significant number नहीं मानेंगे और जो एक non-zero होगा उसी को हम count कर लेंगे एक्जाम्पल लेती हो दूसरा सबोस्पर इस 0.00023 यह आगे आगे अब मुझे बताएं कितने है significant figure इस value में कितने है significant figure जितने भी अब non-zero यहाँ पर कितने है एक और दू दो जितने है non-zero इन non-zero से पहले जितने भी 0 आ रहे है हमें उनसे मतलब नहीं है वो significant figure नहीं है क्या count करेंगे हैं हम सर्फ एक और दू यहाँ इधर significant number कितना आ रहे है 2 समझ में आ गई यही यह rule बताता है अब हम चलते है number 4th rule पर यह अच्छी तरीक से समझ में आ गया होगा आपको note कर लिएगा खुट में number 4th है all zeros zeros after non zeros are significant are significant वो सारे क्या होंगे significant होंगे मतलब कि जितने भी zeros non zeros के बाद आ रहे हैं वो सारे significant number कहलाएंगे और जितने भी हमरे पहले रूल जा पढ़ा था जितने भी significant, sorry, जितने भी non zeros value है, उनसे अगर पहले अगर कोई आता है zero, तो वो तो significant number नहीं कहलाएगा, जिरो मा, लेकिन अगर non zeros के बाद अगर कोई zero आ रहा है, तो वो सारे zero जो है significant number कहलाएंगे, एक्जामपल लेते हैं, suppose करिए 4.000 है, और यहाँ पर बन लगे, अब बताईए जो यह value है, इसमें significant number कितने हैं, आपको क्या करना है, non zero के बाद में जितने भी zero है, उन सबको हमें count करना है, significant number मानना है, तो हम count करें यहां बर कितने significant number है, 1, 2, 3, 4, 5, यहां significant number आएंगे 5, आई बाद सबज़ में, दूसरा example लेती हूँ, अगर suppose करिए 2.00, चोटा समय ने example लिए है, अब बताईए non zero के बाद में zeros है, तो इस दोनों के दोनों जो zero है, count होंगे significant number में, अगर इस zero पहले होते हैं, तो हम इनको count नहीं करते हैं, बाद में हैं, तो हम count करेंगे, तो कितने आएंगे significant number, 1, 2, 3, यह हो गया 3, आया यह rule में समझ में, easy था, चलेंगे 5th rule पे, 5th rule बताने से पहले, एक चीज़ आप और देखिएगा, हमने 4th rule यह पढ़ा था, कि जितने भी zeros हैं, after non zero, वो सारे के सारे क्या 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 गिलाएंगे, significant number, पट वो चीज़ कब अप्लाइट होगी जब जैसे कि अगर ऐसी वैल्यू जाएं वैल्यू कैसी आएं for example लैंक 4.00 और यह वैल्यू आती है मतलब पॉइंट अगर लग रहा है कौनसा पॉइंट decimal point अगर decimal point लग रहा है तो ऐसे में हम इन सब को count करेंगे और इन zeros को significant figure पर count करेंगे और लिखेंगे significant number कितने है एक, दो, तीन, चार बट अगर point नहीं है suppose करें कोई ऐसी value अगर आपके पास आगे जैसे कि 100 आगे ठीक है? कोई point नहीं है 100 लिखा है, तो ऐसे में आप से बहुत है significant number कितने है कितने है significant number? तो आप सिर्फ count करोगे 1 दिखोगे significant number है 1 तो यह बात ध्यान रखेगा, जो condition थी उसके लिए decimal point होना ज़रूरी है decimal के बाद जो हम बात कर रहे है ठीक है ना? जैसे कि मालव ऐसा है 4.20 अगर यह कोई value है तो इसमें point के बाद जो zero आएंगे point के बाद zero बना पहले non zero होना चाहिए यह बात condition है, non zero तो होना चाहिए पहले, पर point के बाद non zero है, यह non zero के बाद जैसे कि अभी देखो, यह पूरा non zero है ना? इसके बाद point लग गया और फिर अगर zeros आ रहे हैं तो हम इन्हे significant number में count करेंगे और लिख देंगे, तीन significant figure है पर suppose कि रही कोई ऐसी value आ रही है कहीं पर भी कोई भी significant figure, कोई भी point नहीं है decimal point है ही नहीं इसके अंदर तो हम इसको बिल्खुल भी इसका जो significant number है क्या count कर देंगे 1, कि बाद इसमें 1 है significant figure number ठेक्या ना? तो ये चीज़ आपको थोड़ी और मुझे addition में बता लेंगे, जो कि आपके NCRTs में भी given है अब हम चलते हैं इसके 5th rule की तरफ जो हम विस्कुस करेंगे देखे जो 5th rule बोलता है जो 5th rule है वो ये कहता है कि जो exact numbers होते हैं जितने भी exact numbers होते हैं जीसे कि मैंद बोलू 20 eggs मैं बोलू 2 table मैं बोलू 40 ball मैं बोलू 20 pen ठेक है? तो जो exact figure होते हैं जिसका हमें पता होता है कि ये exact figure है तो ध्यान रखना उनके infinite significant numbers होते हैं उनके infinite significant numbers होते हैं तो role fact क्या कहता है exact numbers have infinite यह मैं रिखू exact values यह numbers के ज़िए आप लिखे न exact value have infinite significant figures जो exact values होती है उनके infinite significant figures होते है जैसे कि मैंने बोल दिया 20 eggs मैंने बोल दिया 2 pen ठीक है यह हम इस 20 को न ऐसे भी लिख सकते हैं 20.00 कितना भी 0 लगाते हो इसके बाद आप कितने भी 0 लगा सकते हो है ना infinite 0 लगा सकते हो और point के बाद जितने भी 0 लगते हैं हम उन सबको क्या count करते हैं significant number तो ऐसे में significant figure number जो है इसके infinite जो है हो सकते हैं तो बस यही 5th rule हमें बताता है exact value have infinite significant figures हम पढ़ेंगे एक छोटा सा rule और है 6th rule वो छोटा सा rule है वो क्या कहता है जो एक rule है 6th rule वो यह कहता है कि जो powers होती है like 4.01 multiply by 10 raised to the power 2, 3, minus 1, minus 2, कुछ भी तो जो यह powers होती है न हम इनको significant number नहीं मानते हम इनको significant number नहीं मानते तो क्या कहता है 6th rule the powers the powers are non-significant significant जो powers है वो non-significant होती है example suppose 4.01 जो कि मैंने आपको बताया multiply by 10 raised to the power 2 कोई ऐसी value आपके सामने आगी scientific notation में हमने इसको लिख दिया पढ़ाया तरह scientific notation लिख दिया हमने ऐसे तो कोई कुछे बताओ कोई significant number कितने है इसके तो आपको इस power को जो है count नहीं करना इसको आपको क्या मानना है non-significant और हम क्या बोलेंगे इसमें significant number क्या है सिर्फ इसको count करेंगे 1,2,3 तो 3 क्या है significant number 4.01 एक्जाम पर दूसरा अगर मैं लूँ जिसे के 3,2,0,2 multiply by 10 निर्शिदी पावर minus 3 कुछ भी ले सकते हैं तो ऐसे में significant number क्या आएगा आप इस power को consider नहीं करोगे non-significant मानोगे और सिर्फ इस value को आप जो है count करोगे count करें 1,2,3,4 और इसकी क्या है significant numbers तो यहाँ पर आपके जितने भी significant rules है number पहचानने के rules हैं वो सारे finish होते हैं अब हम जानेंगे जो significant numbers होते हैं basically इनका कैसे multiplication होगा कैसा addition होगा कैसा आपका subtraction होगा इस सब चीजे division यह सब चीजे करेंगे इसके अंदर तो अब हम स्टाट करेंगे तो देखे हमें आपर करना है multiplication and division दोनों के rules सेम है इसलिए मैं आपको एक्जांपल बतावी हूँ multiplication का देखे मैंने यहाँ पर जो example से आपको बताना है आपको मैंने value लिए 2.5 multiplied by 1.25 सबसे पहले आपको क्या करना है क्या rule है multiplication का कि जो भी answer आए आपको क्या करना है exact सही answer क्या माना जाएगा कि आपको जो यह value है अलग लग जो values जिनको multiply करना है आपको उनके significant number निकार लिए इसमे significant number कितने है 1 2 2 इसमे significant number कितने है 1 2 3 3 आपको इन दोनों में से जो minimum होगा जो minimum significant number होगा उसको choose करना है minimum कौन सा है 2 यानि कि जो आपका result आएगा after multiplication उसका significant number भी कितना होना चाहिए sorry 2 होना चाहिए 2 होना चाहिए आई बात समझ में चलिए करते हैं एक बार मैंने अगर इन दोनों को multiply किया तो हमारा answer आये था 3.125 यह basically इनको multiply करने पर answer आ रहा है लेकिन यह हमारा exact answer नहीं है हमें इसको एकदब exact answer बनाना है तो कितनी value तक point के बात कितनी हम value लेंगे क्योंकि हमें इद्धान रखना है कि 3.125 है इसका अगर मैं significant number लें करने तो कितना आ रहा है 1,2,3,4 4 आ रहा है लेकिन हमने अभी देखा रूल क्या कहता है जो minimum significant values जो minimum significant number होगा इन दोनों values में से result भी उतना ही minimum significant number पे आना चाहिए तो हमने देखा इन दोनों values में सबसे minimum किसका था इसका था significant number जो कि 2 था तो हमारा result भी किस में आएगा 2 significant number में आएगा तो हम यहां से अगर pick करते हैं तो हमारा क्या आएगा result 3.1 और इसका significant number कितना हो गया 2 तो यह जो है हमारा exact answer यह exact answer 3.1 कुछ नहीं करना multiply जब करोना तो उन values में देख लेना कि significant number किसका कम है तो आपका result भी उतने ही significant number तक आना चाहिए यह जो सबसे minimum होगा वही आपको choose करना है आई बात समझ में लेकिए अब हम करेंगे significant numbers का figures का addition and subtraction दोनों के same rule है इसलिए आपको साथ में बता रहें examples जब मैं आपको समझोंगे मैंने आपकर 3 values का addition करना है पहली है 12.11 दूसरी है 18.0 थर्ड है 1.012 तो देखिए जब इनका addition का क्या rule है कि आपको इन 3 values में से आपको इन 3 values में से वह value choose करनी है जिसका decimal point यानि decimal point के बाद में सबसे कम जो है number हो जिसके बाद में सबसे कम widget पर number हो तो देखिए यहाँ point के बाद में 2 number है कितने number है यहाँ point के बाद में decimal point के बारे में कितने number है 1 यहाँ decimal point के बाद कितने number है 3 तो आपका result जो होगा जो आपका result इनको addition करने के बाद में वो क्या होगा किस पर depend करेगा कि आपको इन में से choose करना है कि सबसे decimal point के बाद सबसे कम नंबर इसमें है यह वाला है आपको पता चल गया कि हमें जो मिल गया value कि decimal point के बाद में सबसे कम जो है 1 है यानि 18.0 सबसे कम इसका digit है तो आपका जो result आना चाहि है जो result आएगा उसमें भी decimal के बाद में एक ही नंबर आना चाहिए कि हमें minimum वाला पिक करना है minimum वाला पिक करना है जैसे कि अगर मैं इसका answer निकालू इसको अटाती होने मां जैसे कि आप मैं इसका अगर answer निकालू तो क्या आएगा two two one point 31.122 answer आ रहा है आपको इसे ऐते ही नहीं लिखना है आपको point के बाद में कितने digits तक जाना है depend करेगा कि आपके जो values दे रखी है जिनको आपने add किया है उनमें सबसे minimum ऐसी कौन सी value है जो point के बाद में सबसे कम digit वाली कौन सी value है तो हमने देखा कि यहां पर point के बाद में two digit थी यहां पर point के बाद में three लेकिन यह point के बाद में one थी तो हम सबसे minimum वाली देख लेंगे अब हम देखेंगे rounding off करना numbers को कि हम एक हमारा जब भी हम significant numbers का addition, subtraction, multiplication, division करते हैं तो हम एक चीज़ यह भी apply करते हैं rounding off करना, rounding off करना किसे कहते हैं, तो देखें यह rule है five का, यह rule है five का, क्या rule है, suppose करिए यह हमारा number है, पहला number हमारा क्या है, one point three eight six, और आपको यह इसमें significant numbers कितने है, one two three four, कितने है four, लेकिन अगर आपको suppose करिए significant numbers से three तक ही लेना है answer, कहां तक लेना three तक ही, मतलब अगर हटाना है, अगर यह six आपको हटाना है, तो आप ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसको हटा दोगे और आंसर आजाएगा one point three eight, ऐसा नहीं होता, क्योंकि जो हटने वाली value है, वो five से बड़ी है, अगर five से बड़ी है, हटने वाली value, यह six है ना, तो जो यह, इससे पहले जो value है, value क् eight, तो हम इसमें एक add कर देंगे, और value क्या आजाएगी, यह one point three nine, बात आई समझ में, जो six था, यह हट गया, क्योंकि यह five से बड़ा था, और हमें तो सिर्फ जो result लेना था, मैंने माना कि result हमें लेना था, significant number three तक, और six हमारा हटने वाला था, लेकिन अगर five से बड़ा number को बताया, five जो number होता है, उनसे बड़े पर जो है, बड़े numbers पर apply होता है, suppose करिए, हमारे पास यह वाली value है, ठीक है, इसमें भी जो हमें remove करना था, बात नहीं है, तो इसके बागी के numbers पर कोई effect नहीं आएगा, और इसका answer क्या जाएगा इधिनी 4.33, खतम, आई बात समझ में, अब अगर इसको मैं अटातू, अब अगर बात करें, value आगए 6.25, मैं इसको इधर लिखते हूँ, 6.25, value आगए 6.25, या value आगए 6.35, तो इसके भी नियम है, और इन दोनों case में, माल देजिए हमें इस 5 को हटाना है, माल देजिए हमें significant number कहां तक लेना है, यह तो 3 significant number है, हमें सिर्फ 2 तक अगर लेना है, तो हमें सिर्फ इन दोनों को रखना होगा, 5 को हटाना होगा, तो अगर आगे सिर्फ 5 है, 5 से बड़ा कुछ नहीं है, अगर 5 है 5 को हटाना है 5 से पहले देखो अगर 5 से पहले नंबर क्या है इवन क्या है इवन तो कोई भी चेंज नहीं आएगा यह रिजर्ट क्या हो जाएगा as it is 6.2 बस हो गया significant नंबर दो और हमारा यह रिजर्ट कर देंगे वन एंड कर देंगे और हमारा आजयागा 6.4 यह हमारा अंसर होगा बात आई समझ में अगर 5 से पहले वैल्यू 5 है 5 से पहले अगर ओड है तो तो हमारा एक बढ़ जाएगा पहले वाले जिट में एक आप बढ़ा दोगे इवन है तो आप as it is नेक्स चीज़े हम नेक्स क्लास पर पढ़ेंगे तब तक के लिए thank you so much